Hello friends, welcome to my YouTube channel gardening in easy way. आज की ये वीडियो मैंने अपने purslane flower plant पर बनाई है। मेरा ये पौधा फ्यूशिया purslane फ्लावर है। जैसे कि आपको पता ही है, ये काफ़ी तेज़ी से बढ़ने वाला और बड़े ही आसानी से उगने वाला पौधा है। तो आप इसको गर्मियों के दिनों में ज़रूर रखें, क्योंकि इसमें जो फूल हैं काफ़ी मात्रा में हर रोज़ आते हैं। तो मेरे पास इसके दो और तीन पॉट हैं। अब मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ कि किस तरह से इसकी कुछ एक ब्रांचेस हैं, वो काफ़ी एक्सटेंडेड हो चुकी हैं, काफ़ी बढ़ चुकी हैं। पिछले महीने जुलाई में काफ़ी बारिशें हुई थी, जिसकी वजह से बारिशों के पानी से इसने काफ़ी अच्छी ग्रोथ की है। और ये purslane का पौधा छोटे से पॉट में लगा है, फिर भी इसकी ब्रांचेस काफ़ी एक्सटेंडेड हो चुकी हैं। जब इस पौधे की ब्रांचेस एक्सटेंडेड हो जाएं तो अगर आप उनको ट्रिम नहीं करते हो तो उससे क्या होता है, गर्मियों के महीने में इसकी एक्सटेंडेड ब्रांचेस या तो वॉल के साथ टच करती हैं या फिर ग्राउंड के साथ टच करने के साथ ये गर्मी से सभी सूख जाती हैं। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन यही है कि आप अपने इस पौधे की ट्रिमिंग ज़रूर कर दें जब भी आप इसकी ब्रांचेस को बढ़ते हुए देखें। अब ये ब्रांचेस मैं आपको दिखा रही हूँ कि इतनी की एक्सटेंड हो चुकी हैं कि अब ये बेंट होनी शुरू हो गई हैं और ये लगभग ग्राउंड पे ऐसे ही बेंट होकर एक्सटेंडेड रहती हैं। तो अब इन सभी ब्रांचेस को मैं ट्रिम कर लूँगी। इससे दो पर्पस हो जाएंगे। एक तो मेरे इस पॉट के पौधे की ट्रिमिंग हो जाएगी, इसको एक अच्छी शेप मिल जाएगी, और दूसरा जो ट्रिम्ड की हुई ब्रांचेस हैं मैं उनसे एक और पौधा तैयार कर लूँगी। अगर मैं आपको इसकी ब्रांचेस मिट्टी में दिखाऊं तो हार्डली बहुत ही कम ब्रांचेस हैं जो मिट्टी में लगी हुई हैं और जो आगे काफ़ी एक्सटेंड हो चुकी हैं। और ये पौधा काफ़ी इजी ग्रोइंग है और इसको ज़्यादा केयर की भी ज़रूरत नहीं पड़ती और ना ही इसको ज़्यादा fertilizer की ज़रूरत पड़ती है। अब आप किसी भी सीज़र या किसी और शार्प टूल से इसकी ब्रांचेस को कट कर सकते हो। अगर आप चाहो तो हाथ से भी इसकी ब्रांचेस को, किसी भी ब्रांच को आप कट कर सकते हो। अब जो भी एक्सटेंडेड ब्रांचेस हैं मैं उनको सीज़र से कट कर लूँगी और ये जो एक्सटेंडेड ब्रांचेस हैं इनको फिर मैं बाद में एक नए पॉट में या फिर पॉली बैग में लगा दूँगी। आपने सिर्फ ब्रांचेस उतनी ही कट करनी है जहाँ वो ग्राउंड टच कर रही हूँ, ज़्यादा ब्रांचेस को ट्रिमिंग मत करें। ट्रिमिंग हम पौधे की तब करते हैं जब ब्रांचेस बढ़ जाती हैं, जैसे कि ये ब्रांचेस मैंने आपको पहले ही वीडियो में दिखाई थी, इतनी की बढ़ चुकी हैं कि ये बेंड हो चुकी हैं। अगर हम इनको ध्यान नहीं रखेंगे तो ये कुछ ही दिनों में सूख जाएंगी। तो इस तरह से एक एक करके मैं सीज़र से सभी ब्रांचेस को कट कर लूँगी।
लगभग हर घर में ये पौधा होता है क्योंकि ये गर्मियों में धूप में रखने वाला पौधा है, तो आप इसको कभी भी शेड में ना रखें। ये एक सनलाइट लवर प्लांट है। इसको छः से सात घंटे की जितनी धूप में आप रखोगे उतने ज़्यादा ही इसके बड्स आते हैं और उतनी ज़्यादा ही फ्लावरिंग होती है। और इसको ज़्यादा पानी देने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर टेम्प।